Hello and Jai Hind student, welcome back to your own channel Sir Tarun Rupani, exclusive channel for you all. हाँ, आईसीएसई बोर्ड्स के स्टूडेंट्स के लिए एक्सक्लूसिव चैनल है और क्लास नाइन्थ के अगर आप मेरे राइजिंग स्टार हैं तो आज आपकी रिक्वेस्ट पे हम बनाने जा रहे हैं line to line explanation of Julius Caesar. हाँ, एक बहुत ही टचिंग प्ले है Julius Caesar. Julius Caesar एक रोमन जनरल का नाम है जो कि देश में बहुत पॉपुलर हो रहा है और उसकी पॉपुलैरिटी से देश में मौजूद जो और सेनेट के मेंबर्स हैं उनको चिढ़ मच रही है, जेलसी हो रही है और वे सब सीजर को पॉपुलर होते हुए और कहीं डिक्टेटर बनते हुए नहीं देखना चाहते हैं। वो नहीं चाहते हैं देश के बड़े लीडर्स कि Julius Caesar देश का सबसे ताकतवर आदमी हो जाए और उनको सीजर के डर से जीना पड़े। और इसीलिए देश में उसकी विक्ट्री पर, उसकी जीत पर, सीजर की ताकत बढ़ने पर उसको लोगों को दबाया जा रहा है। यहीं से यह सीन शुरू होता है। Act 1 scene 1 popularity of Caesar show करता है, बताता है कि किस तरीके से रोमवासी सीजर को देखने के लिए आज पूरा दिन छुट्टी मनाने वाले हैं, जबकि आज काम का दिन है। तो आइए स्टार्ट करते हैं act 1 scene 1 of Julius Caesar. तो दो रोमन टैक्स कलेक्टर, हाँ, फ्लेवियस एंड मारुलस, ये दोनों कौन है? ये दोनों टैक्स कलेक्टर हैं, ट्रिब्यून्स हैं और रोम के ही स्ट्रीट में जहां आम जनता घूम रही है, पब्लिक घूम रही है, आज वो अलग अलग ड्रेसेस में घूम रहे हैं, कलर्ड एप्रॉन्स में घूम रहे हैं, कलर्ड ड्रेसेस में घूम रहे हैं। और ये दोनों टैक्स कलेक्टर जो कि सीजर के आने पर पूरा शहर, पूरा रोम सजा दिया गया है, चारों तरफ रो सीजर की बड़ी बड़ी मूर्तियां लगी हैं, उनको खूबसूरत तरीके से डेकोरेट किया गया है और इनको फ्लेवियस और मारुलस को यह बात पसंद नहीं आ रही है। उनको लग रहा है कि इससे सीजर का मान और बढ़ेगा और सीजर और प्राउड महसूस करेगा और कहीं ना कहीं देश का डिक्टेटर हो जाएगा और उन सबको, यस, इन जैसे लोगों को उसके आगे झुक के रहना पड़ेगा। तो वो सीजर को उसका इंपॉर्टेंस नहीं दिखाना देना चाहते हैं, आम जनता को चाहते नहीं है कि वो सीजर को उनको सर पे बैठा ले। आइए देखते हैं क्या हुआ इस सीन में। तो फ्लेवियस आम जनता से बात कर रहा है, कॉमन पीपल से बात कर रहा है और उनको डांट रहा है। स्टार्टिंग करते हैं, पहली लाइन है हेंस होम। हेंस मतलब होता है गो होम। तो go home you idle creatures, you get you home.
आलसी लोगों चलो जाओ अपने घर, ऐसा डांटते हुए वो आम जनता को, सिटीजन्स को घर भेज रहा है। Is this a holiday? क्या आज कोई छुट्टी का दिन है? जवाब है नहीं। What now you not, what now you not being mechanical, मतलब आप लोग मैकेनिकल हैं, आप लोग एक लेबर हैं, अर्थात आप लोग काम करने वाले लोग हैं। You ought not walk, और काम करने वाले लोगों को खाली घूमना नहीं चाहिए। आज आप खाली क्यों घूम रहे हैं? Upon a labouring day without the sign of your profession. अर्थात रोम में एक कल्चर है कि अगर कोई व्यक्ति किसी एक पर्टिकुलर काम को करता है, जैसे एक कारपेंटर है, तो कारपेंटर को एक रूल लेके चलना पड़ेगा, एक लेदर एप्रॉन पहनना पड़ेगा। मतलब जो जिस प्रोफेशन का है वो अपने वर्किंग डे के दौरानों में, जिस दिन वो काम कर रहे होते हैं, उस पर्टिकुलर प्रोफेशन में ही रहते हैं। तो वही डांट रहा है कि आप अपने प्रोफेशन वाले यूनिफॉर्म में क्यों नहीं है आज? आज वर्किंग डे है और आज आप बाहर क्यों हैं? स्पीक। अब देखिए फ्लेवियस किसी एक कॉमन सिटीजन को डांटते हुए कह रहा है, बोलो क्या काम तुम करते हो? देखिए वो कॉमनर, कॉमनर मतलब होता है वो आम नागरिक क्या बोल रहा है? बोल रहा है सर अ कारपेंटर, अर्थात मैं तो एक साधारण सा कारपेंटर हूं, हाँ बढ़ई मिस्त्री। और मारुलस भी वहां पर मौजूद है। ये दोनों ही, यस, दोनों ही बहुत ही एग्रेसिवली लोगों को डांट रहे हैं। Where is thy leather apron and thy rule? देखा मारुलस डांट रहा है इस कारपेंटर को, कह रहा है तुम्हारा वो लेदर का एप्रॉन कहां है जो तुम ऊपर से पहनते हो? आपने देखा होगा वर्कर्स कुछ ड्रेस पहने रहते हैं ना, मम्मी भी किचन में काम करते थे एक एप्रॉन पहन लेती हैं, हाँ इवन लैब कोट भी एक तरह का एप्रॉन ही है। तो वो तुम्हारा लेदर एप्रॉन कहाँ है, वो वो रूल कहाँ है? हाँ बड़ी सी एक रूल होती है, हाँ मार्किंग करने के लिए, तो वो कहाँ है तुम्हारे हाथ में? What dost thou with thy best apparel on, मतलब आज तुमने अपना सबसे बेस्ट ड्रेस क्यों पहना है भाई? देखिए ये सब डांट रहे हैं। You sir what trade are you? अब ये सेकंड सिटीजन से पूछ रहा है मारुलस। देखिए ये सेकंड सिटीजन थोड़ा कॉमेडी करने वाला है। ये सेकंड सिटीजन कौन है? देखिए, truly sir in respect of a fine workman I am but as you would say a cobbler. अर्थात यह अपने आप को बढ़ा चढ़ा के बता रहा है कि मैं सच बताऊं तो मैं एक अच्छा कारीगर हूं और अपनी तारीफ क्या करूं, मैं तो कॉबलर हूं। देखिए ये कॉबलर थोड़ा जो बोलेगा उसका मिस इंटरप्रेट करेंगे मारुलस जी। आइए देखते हैं क्या होगा। तो मारुलस समझ नहीं पाता है कि ये कॉबलर क्या कहना चाह रहा है, तब वो पूछता है what trade art, answer me directly, मुझे ठीक से आंसर बताओ।
सीधे आंसर बताओ, घुमा फिरा के मत बताओ। फिर बोलेगा ये ये cobbler, a trade sir I hope I may use with a safe conscience which is indeed sir a mender of bad souls. देखा, इसका डबल मीनिंग आ रहा है इस लाइन का। देखिए ये एक व्यक्ति है जो कहना चाहता है मैं बुरे लोगों को सुधारने वाला हूं। यहां पे सोल एस ओ यू एल भी है जो कि हमारी कॉन्साइंस से अंतरात्मा है, और एक एस ओ एल ही है जो शू का सोल होता है। अरे भाई, चप्पल के नीचे का जो हिस्सा होता है जो, उसको कहते हैं सोल ऑफ द शूज। तो मैं मेंडर हूं, रिपेयर करता हूं खराब सोल्स को, अर्थात खराब जूतों को बनाता हूं। हाँ, कह रहा है I can say this with a safe conscience, मैं अपने अंतरात्मा से शुद्ध मन से ऐसा कह सकता हूं कि मैं लोगों के या बुरी आत्माओं को या बुरे सोल वाले व्यक्तियों को ठीक कर देता हूं। देखिए टॉन्ट मार रहा है ये व्यक्ति, ये कॉबलर। मारुलस को गुस्सा आ जाएगा। देखिए क्या बोलेगा, बोलेगा व्हाट ट्रेड, क्या कहा तुम, क्या करते हो, दाओ रास्कल। हाँ, नेव मतलब रास्कल होता है। कभी कभी हम किसी को गुस्से में रास्कल या आवारा नहीं कहते हैं, हाँ आवारा शब्द को कहते हैं रास्कल। अरे रास्कल कहीं के, thou naughty rave, sorry knave the trade. देखा गुस्से में अभी भी समझ नहीं पा रहा है मारुलस, समझ ही नहीं पा रहा है कि वो क्या कहना चाहता है, और हम समझ रहे हैं कि वो कहना क्लियरली चाह रहा है कि मैं कॉबलर हूं, पर क्योंकि वो अच्छे मूड में है आज, कॉमन आदमी अच्छे मूड में है क्योंकि उनका प्यारा लीडर आ रहा है, Julius Caesar आ रहा है, और आज सब लोग उसको देखना चाहते हैं। वो एक बड़ी जीत हासिल करके आ रहा है, देश के दुश्मन पोम्पे को हरा के आ रहा है। तो इसीलिए आज सब लोग, हाँ सारे आम जनता क्या कर रही है, आज छुट्टी मना रही है। देखिए अब ये कॉबलर, कॉबलर और क्या बोलेगा, ने, ने मतलब होता है no, I beseech you, I request you sir, be not out with me, अर्थात मुझसे ज्यादा आउट मत होइए, अर्थात मुझसे ज्यादा क्रोधित मत होइए। इफ यू बी आउट, अगर आप ज्यादा मुझसे हाँ टेढ़ा बतियाएंगे तो आई कैन मेंड यू। देखिए ये कॉबलर तो एकदम मस्त आदमी है, ये वो मस्ती में आ गया है, कह रहा है अगर मुझसे ज्यादा टेढ़ा बतियाएंगे तो मैं आपको भी ठीक कर दूंगा, क्योंकि मैं मेंडर ऑफ बैड सोल्स हूं। देखिए मारुलस को अब गुस्सा आ जाएगा, क्योंकि मारुलस एक टैक्स कलेक्टर है ना, ट्रिब्यून है, उसके पास ज्यादा पावर है। देखिए क्या कहेगा, what meanest thou by that, तुम्हारा क्या मतलब है इससे, है ना, मेंड मी, तुम मुझे ठीक करोगे, है, दाउ सॉसी फेलो, बदतमीज होता है, सॉसी मतलब होता है डिसरिस्पेक्टफुल, तुम डिसरिस्पेक्टफुल कहीं के, बदतमीज कहीं के। तो अब किसमें आ गया है, अब ये मारुलस गुस्से में आ गया है, अब मारुलस को गुस्सा आ गया है इसकी लाइन से, जब उसने कहा कि मैं तुम्हें भी ठीक कर दूंगा। What commoner you cobble, कॉबल यू, मैं आपने कहा कि मैं आपको कॉबल कर दूंगा, अरे आपकी शू की सर्विस कर दूंगा, अर्थात आपका अगर शू खराब होगा तो मैं मेंड कर दूंगा, ठीक कर दूंगा। देखा, ये कॉमेडी कर रहा है, बहुत मजाक कर रहा है बहुत। और फ्लेवियस कहता है कि, बताता है कि ये कॉबलर है मारुलस को, और ये सेकंड कॉमनर जो है, जो कि कॉबलर है, truly sir all I live by is with the awl, अर्थात मेरा जो पूरा जीवन यापन है, अर्थात मेरी रोजी रोटी जो है वो इस ऑल नाम के औजार से होती है। एक तरह का डिवाइस होता है फॉर मेकिंग होल। आपने देखा होगा आगे से नुकीला सा होता है, राउंड सा होता है, लेदर में छेद करने के काम आता है। Device for making hole in leather. ये शूज वाले होंगे, जहां अगर कभी आप गए होंगे, हाँ, अगर कभी आपने आ, अपने लेदर्स के शूज को बनवाया होगा या चप्पल सिलवाई होगी, तब आपने जरूर देखा होगा कि वो ऑल से काम करते हैं। मोची लोग जो होते हैं ऑल से काम करते हैं, जिससे वो सिल पाते हैं जूतों को, लेदर को। तो वो बता रहा है कि मैं तो अपना जीवन यापन इस ऑल की मदद से करता हूं। I meddle with no tradesman's matter, मैं किसी दूसरे व्यापारी के, किसी दूसरे के काम में दखल नहीं देता हूं। मेडल मतलब होता है interfere. I do not interfere in someone else work. ना तो मैं किसी औरत के मामलों में जाता हूं, बट मैं सिर्फ क्या करता हूं, अपना ऑल के साथ काम करता हूं। यहां पर भी वो पन कर रहा है, यहां पर भी वो मजाक कर रहा है। I am indeed sir a surgeon of old shoes, और मैं पुराने जूतों का डॉक्टर हूं। अर्थात समझ गए ना, डॉक्टर ऑफ शूज हूं। भाई डॉक्टर भी तो यही करता है, सिलाई करता है, इलाज करता है, ये जूतों का इलाज करता है। But when they are in great danger, अर्थात जब जूते बहुत ज्यादा खराब हो जाते हैं, आई रिकवर देम, मैं उन्हें ठीक कर देता हूं। तो एक तरह से देखिए कॉबलर बहुत मस्ती के मजाक के मूड में और इनसे डर भी नहीं रहा है। As proper man as ever trod upon the neat's leather have gone upon my handiwork. अर्थात जितने भी जेंटलमैन हैं, प्रॉपर मैन मतलब जो भी देश का अच्छा नागरिक है, जेंटलमैन है, अगर वो चल रहा है, ट्रॉड मतलब होता है वॉक करना, अगर वो इस स्ट्रीट पे वॉक कर रहा है तो वो नीट के लेदर से, नीट मतलब होता है ऑक्स के लेदर से, अर्थात बैल के बने, जानवरों के बने लेदर के और मेरे हाथ के बनाए शूज पहन के घूम रहा है। मैं हूं वो व्यक्ति जो लोगों को वॉक करने की अनुमति दे रहा हूं, मेरी वजह से वो क्या कर रहे हैं, वो जेंटलमैन बन के घूम रहे हैं। तो I am the person. देखा कितना अपने ट्रेड के प्रति उसे गर्व है, अपने कॉबलर होने का उसे बहुत गर्व है इस, इस व्यक्ति को। आइए फ्लेवियस तो अब इससे भी गुस्सा हो जाएगा, मारुलस गुस्सा हो चुका है, अब फ्लेवियस आ जाएगा। But wherefore, but wherefore are not in thy shop today, अगर आप कॉबलर हैं तो आज आप अपनी दुकान पे क्यों नहीं हैं? Why does thou lead these men, और इन सब लोगों के लीडर बन के आप आगे चल रहे हैं। देखा फ्लेवियस इसको डांट रहा है, क्यों तुम लीडर बने फिरे हो, फिर रहे हो भाई। तो अब देखिए कॉबलर क्या बोलेगा।
मैंने कहा ना ये बहुत मस्ती मजाक के मूड में है, एकदम किसी से डर नहीं रहा है। Truly sir to wear their shoes, देखा फिर मजाक कर रहा है, बोला है सर मैं इन सबको लीड इसलिए कर रहा हूं ताकि इन सबके जूते वियर आउट हो जाएं। वियर आउट मतलब होता है घिस जाना, कहते हैं ना टीयर एंड वियर हो जाना, इनके जूते जल्दी फट जाएं, इसीलिए मैं इनको क्या कर रहा हूं, सड़कों पे घुमा रहा हूं। और इससे क्या होगा, to my to get myself more work, और जब इनके जूते फटेंगे तो मेरे पास ही सिलने के लिए आएंगे, मुझे और काम मिलेगा। मैंने कहा था ये कॉबलर आसान बंदा नहीं है, बहुत टिपिकल बंदा है। But indeed sir we make holiday. अब देखिए रियल मीनिंग बोलेगा, डर नहीं रहा है, देखिए कॉबलर को डर नहीं है इन दोनों से। To make holiday to see Caesar and to rejoice his triumph. Caesar को देखने हम सड़कों पे निकले हैं और उसकी विक्ट्री को, ट्रायम्फ मतलब होता है उसकी जीत। अब सीजर एक बहुत बड़े प्रोसेशन में आ रहा है, एक बड़े जलूस के साथ क्या कर रहा है, रोम में वापस एंटर कर रहा है पोम्पे को हराकर। तो इसीलिए हम आज, यस, पब्लिक तो फिकल माइंडेड होती है। देखिए जो स्टार चमक रहा होता है, जो खिलाड़ी ज्यादा अच्छा बैटिंग कर रहा होता है, सारे लोग उसी के लिए तालियां, उसी के लिए क्या करते हैं, गुणगान करते हैं। तो जो जीत रहा होता है, सीजर जीत रहा है, इसीलिए लोग सीजर का गुणगान कर रहे हैं। पब्लिक फिकल माइंडेड होती है, याद रखिएगा। फिकल मतलब जल्दी ही, यस, इरादा बदल जाता है। यहां पर लोग अब सीजर को प्यार कर रहे हैं क्योंकि सीजर जीता हुआ है इस समय और देश का यस नाम रोशन कर रहा है, रोम रोम के लिए बड़ी सी बड़ी जीत हासिल करके आ रहा है। तो इसीलिए वो लोग क्या करना चाहते हैं, उसके इस ट्रायम्फ को रिजॉइस, एंजॉय करना चाहते हैं। हाँ भाई, जिस दिन इंडिया वर्ल्ड कप जीत जाएगी सोचिए क्या होगा। क्या कहते हैं आप और मैं रिजॉइस नहीं करेंगे, पार्टियां नहीं मनाएंगे, झंडे नहीं लगाएंगे अपने घरों पर और पटाखे नहीं छोड़ेंगे? बस वही हो रहा है वहां पर। अब मारुलस देखिए, अब गुस्सा आ जाएगा मारुलस को, कहेगा why why wherefore rejoice, wherefore मतलब होता है वाई। तो मारुलस कह रहा है कि क्यों भाई आप लोग रिजॉइस क्यों कर रहे हैं, क्यों एंजॉय कर रहे हैं? What conquest, conquest मतलब होता है जीत, हम लोग विक्ट्री कह सकते हैं। ऐसी क्या जीत है जो ही ही कौन है यहां पर, सीजर, Julius Caesar, जो कि देश का एक महान कमांडर है। यस, Julius Caesar ऐसी क्या जीत देश में ला रहा है भाई? What tributaries follow him. पहले जमाने में राजा जब कोई देश जीतता था, दूसरे देशों को हरा के आता था, तो उनके सोने चांदी हीरे जवाहरात लूट के आता था, प्लस वहां के जो गुलाम सैनिक होता था उनको वो घसीटता हुआ, बांधता हुआ अपने देश ले आता था और इन गुलाम सैनिकों को बेच करके देश खूब पैसा कमाता था। हाँ, पहले जमाने में ये चलन था रोम में। तो वही पूछ रहा है कि ऐसी क्या ट्रिब्यूटरीज लेके आ रहा है Julius Caesar, कौन से ऐसे कैप्टिव्स, कैप्टिव मतलब होता है गुलाम, कौन से ऐसे गुलाम हैं, हाँ स्लेव हैं जो वो अपने चैरियट से बांध के ला रहा है, अर्थात ऐसे कोई भी गुलाम वो देश के लिए नहीं ला रहा है जिससे देश को फायदा होने वाला है। सीजर की जीत का कोई देश को फायदा नहीं होने वाला है। ये सब कौन बता रहा है? मारुलस बता रहे हैं। You blocks, block मतलब होता है निर्दयी, हार्टलेस व्यक्ति को कहते हैं ब्लॉक। क्या चीज? तुम लोग निर्दयी हो, तुम लोग हार्टलेस हो, तुम लोग के दिल में दया नहीं है, तुम लोग पत्थर हो। You worse than the senseless. देखा, ये सब डांट कौन लगा रहा है? मार्वलस लगा रहा है, कॉमन पीपल को डांट लगा रहा है। कह रहा है O you hard hearts, you cruel man of Rome, know you not, knew you not Pompey. क्या तुम पॉम्पे को नहीं जानते हो जिसको वो हरा के आ रहा है? पॉम्पे इससे पहले देश का एक बहुत ही पॉपुलर लीडर हुआ करता था और वर्तमान में, यस करंटली एक बहुत बड़ा दुश्मन था देश का, और Julius Caesar उसे मार करके क्या कर रहा है, देश में वापस जीत कर आ रहा है। तो many a times and oft you climbed up to walls and battlements. तो आपने बड़ी बड़ी दीवारें, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें, इवन टावर्स को, खिड़कियों को, चिमनी के टॉप्स पे आप सब चढ़े और अपने इवन बच्चों को भी आपने अपने गोद में लिया हुआ था और ऊपर ऊपर ऊंचाइयों पे चढ़ करके क्या करने के लिए, have there sat day long, अर्थात पूरा दिन आप बैठे रहते थे सिर्फ क्या पाने के लिए, पॉम्पे की एक झलक पाने के लिए, है ना। आप वेट करते थे कि पॉम्पे उस स्ट्रीट से गुजरे और आप उसको एक झलक देख पाए। When you see his chariot, और जब उसका रथ आता था तो आप लोग चिल्लाते थे और एक यूनिवर्सल अर्थात एकजुट होकर के सब लोग शाउट करते थे, चिल्लाते थे, स्वागत करते थे और इतनी बड़ी चीख होती थी वो पॉम्पे की जीत, पॉम्पे के आने पर वो इतनी बड़ी शाउट होती थी कि टाइबर जो कि नदी है वहां की, रोम में एक नदी बहती है टाइबर नदी, कि वो नदी भी कांप जाती थी, उसमें लहरें पैदा हो जाती थी और ऐसा लगता था कि आपकी आवाज गूंज रही है। हाँ, रेप्लिकेशन मतलब होता है आप सबकी एक सिंगल जो आवाज होती थी वो गूंजने लगती थी और इवन उसके शोर्स में नदी ही अपने ही शोर में ऊंची ऊंची लहरें मारने लगती थी, टाइबर नदी। तो आप ऐसी आवाज करते थे। तो आज कह रहा है, आज you put on your best attire. Attire मतलब होता है ड्रेस। आज आप अपनी सबसे बेस्ट ड्रेस पहन के बाहर निकले हैं। आज कल आउट हॉलिडे किया है। कल आउट मतलब होता है मेक हॉलिडे। आज के दिन को आपने एक हॉलिडे डिक्लेयर कर दिया, मेक अ हॉलिडे कर दिया। आज आज हॉलिडे है नहीं, पर आज आपने हॉलिडे बना लिया है और आज आप फ्लावर्स फैला रहे हैं Julius Caesar के रास्ते पर।
कल आप पोम्पे का इंतजार करते थे आप सब लोग, और आज उसी पोम्पे को हरा के आने वाले सीजर का आप स्वागत कर रहे हैं। आज उसके रास्तों में स्ट्रू मतलब होता है स्प्रेड करना। क्या फैला रहे हैं आप उनके रास्तों में? सीजर के रास्तों में आज आप फूल फैला रहे हैं, और उस ट्रॉम पोम्पे के ब्लड को मारकर उसको हरा करके आने वाला, तो जाओ निकल जाओ तुम लोग और चले जाओ अपने घरों को। देखा मारुलस उन्हें डांट रहा है, कह रहा है अपने घर चले जाओ, जाओ घुटनों पे झुक करके अपने भगवान से माफी मांगो, कहीं तुम्हारे ऊपर प्लेग न लग जाए, कहीं तुम्हें श्राप न लग जाए उस ईश्वर का, क्योंकि आपने इससे पहले पोम्पे को पसंद किया, आज, आज पोम्पे के मारने वालों को अर्थात सीजर को तुम पसंद कर रहे हो। तो इसीलिए वो डांटता है उन सबको। देखा, वो डांटता है मारुलस इन सबको, कहता है जाओ कहीं तुम्हें प्लेग न लग जाए, डिजीज न लग जाए, श्राप न लग जाए। That must light on this ingratitude. तुम्हारे किस लिए? तुम्हारे थैंकलेस होने के लिए। आप सब देशवासी थैंकलेस हैं। क्यों? कल आप पोम्पे को प-, पसंद कर रहे थे, आज पोम्पे को जो मार दिया आज आप उसको पसंद कर रहे हैं, तो आप लोग थैंकलेस हैं, इनग्रेटिट्यूड वाले व्यक्ति हैं। आपके लिए इस इनग्रेटिट्यूड के लिए भगवान कहीं आपको क्या ना कर दे, श्रापित ना कर दे, प्लेग्ड ना कर दे। देखिए फ्लेवियस क्या बोलेगा अब, go go countryman and for this fault. कैसी fault? Celebration for the victory of Caesar. इस फॉल्ट के लिए, सीजर की विक्ट्री को सेलिब्रेट करने के लिए जो आप गलती कर रहे थे, इसके लिए भग-, इसके लिए आपको जल्दी घर लौटना चाहिए। और अपने जैसे जितने भी पुअर मैन हैं, अर्थात तुम जैसे और जितने लोग हैं, सबको जाना चाहिए टाइबर नदी पर। टाइबर एक रिवर है वहां की, बहुत पवित्र नदी है, और वहां जाके रोना चाहिए तुम लोगों को। और इतना रो, इतना रो कि उस छोटी सी नदी में तुम्हारे आंसुओं से बाढ़ आ जाए। क्या हो जाए? उसकी छोटी सी छोटी धारा एक बहुत एग्जॉल्टेड शोर तक, अर्थात सबसे ऊंचे तक दर तक क्या हो जाए, उसका पानी भर जाए। इतना रो, अर्थात इतने आंसू बहाओ अपनी गलतियों के। और ऐसा सुन करके सारे कॉमन मैन चले जाएंगे। हाँ, ये जो दो कॉमन मैन के जिक्र किया हम लोग ने, एक कारपेंटर और एक कॉबलर, इसके अलावा बाकी सारे कॉमन मैन भी चले जाएंगे। और तब फ्लेवियस क्या बोलेगा, देखिए, अर्थात अब कॉमन मैन जा चुके हैं, अब दो ही लोग बचे हैं, फ्लेवियस और मारुलस। कहेगा see there these basest, basest metal be not moved. देखा जाए कि ये लोग जो ये आम आदमी है, बेसेस्ट मेटल कौन है? कॉमन पीपल। ये जो कॉमन पीपल हैं, ये जो कॉमन लोग हैं, कहीं ये दोबारा मूव्ड ना हो जाएं, कहीं दोबारा कहीं सड़कों पे वापस ना आ जाएं। They vanish tongue tied, tongue tied मतलब साइलेंटली। ये सब अभी चुपचाप चले गए हैं, कहीं ऐसा ना हो अपने वापस चले आए घरों से सीजर का स्वागत करने के लिए, क्योंकि इन्होंने इतना डांट दिया इन लोगों को कि ये सब चले गए हैं। Go you down their way to the capital, तो तुम इस रास्ते से कैपिटल की तरफ जाओ और मैं इस रास्ते से जा रहा हूं। दोनों जन क्या कर रहे हैं, शहर में जहां जहां आम जनता दिखेगी, जहां जहां आम आदमी दिखेंगे उनको भगा देंगे। This way I will disrobe the images. Disrobe the images मतलब सड़क पर बहुत सारी सीजर की स्टैच्यूज बनाई गई है और उसको खूबसूरती से डेकोरेट किया गया है, खूबसूरत सा सजाया गया है सीजर की विक्ट्री को सेलिब्रेट करने के लिए। मैं उन सब इमेजेस को डिसरोब कर दूंगा। डिसरोब मतलब होता है उसके कपड़े वपड़े बिगाड़ देंगे, खराब कर देंगे उसको, ताकि सीजर को उसका स्वागत जो है वो फीका फीका सा लगे, सीजर कहीं घमंड या प्राउड महसूस ना करे। हाँ, इसीलिए वो लोग ऐसा कर रहे हैं। If you do find them decked with this ceremonies, अर्थात जहां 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 सीजर की इमेज अच्छे से सजाई गई होगी, जहां पे द्वार सजाए गए होंगे, उन सबको खराब कर दो, उन सबको बिगाड़ दो। देखिए मार्लस भी ऐसा ही कहेगा, मे we do so, अर्थात हम ये सब करें। You know it is the feast of Lupercal. और आज, यस, आज जिस दिन ये इवेंट चल रहा है, जब ये सीजर आ रहा है, आज देश में एक बहुत बड़ा फीस्ट आ रहा है। आज वहां पर है एक, एक फेस्टिवल, नाम है फीस्ट ऑफ ल्यूपरकल। एक ऐसा त्यौहार जिसमें यंग मेंस को क्या करना होता है, एक रेस में दौड़ना होता है। वैसे तो ये एनिमल्स का फेस्टिवल होता है, पर इसमें एक, एक सेरेमोनियल रेस होती है और यंग मैन को क्या करना होता है, लेदर के स्ट्रैप से, लेदर के स्ट्रैप से मैरिड वुमेन्स को टच करना होता है। क्या होगा इससे, वो वुमेन्स जिनको बेबी बॉर्न नहीं हो रहा होता है उनको क्या होता है, बेबी बॉर्न हो जाता है। हाँ, ये एक वहां का, भाई देखिए हर जगह के अपने अपने फेस्टिवल हैं, उनमें से ये भी फेस्टिवल है वहां का। तो Flavius, it is not, it is not matter, let's no image be hung. देखा, दोनों जन सीजर को गिराना चाहते हैं, उसके पद को कम करना चाहते हैं। सीजर की कहीं भी ट्रॉफीज न सजी हो, सीजर की कहीं भी इमेजेस न सजी हो। If I will be about drive the vulgar, vulgar कौन है यहां पर, common people. Vulgar here means common man या कॉमन पीपल। मैं कॉमन पीपल को क्या करूंगा, स्ट्रीट से भगाता जाऊंगा, और आप तुम भी ये देखना, और जहां तुम्हें दिखे थिक, थिक मतलब होता है जहां इनका क्राउड दिखे, जहां इनकी भीड़ दिखे, तुम उन सबको क्या करना, भगा देना, भगा देना उनको सबको, कॉमन मैन को घर पर। दीज ग्रोइंग फेदर्स, क्योंकि ये बढ़ता हुआ फेदर की तरह है। ये कॉमन मैन क्या है, बढ़ते हुए सीजर के विंग्स हैं, अर्थात सीजर को पंख लग जाएगा। जब सीजर देखेगा कि लोग मुझे इतना स्वागत कर रहे हैं, लोग मेरे लिए इतने दीवाने हैं, तो सीजर के घमंड, सीजर के अंदर एम्बिशन जाग जाएगा, प्राउड आ जाएगा, और हो सकता है वो जनरल से देश का डिक्टेटर बन जाए, राजा बन जाए।
तो इसीलिए अभी से सीजर के क्या करो, ये पंख काट दो। जब इसके पंख काट देंगे तो ये एक ऑर्डिनरी उड़ान उड़ पाएगा, अर्थात बहुत ऊंचा या घमंडी सीजर नहीं हो पाएगा। अदरवाइज क्या होगा, सीजर सोर हाई करेगा। सोर मतलब होता है फ्लाई हाई करेगा, आम जनता से ऊपर देखने लगेगा अपने आप को, और हम सब उसके सर्वाइल अर्थात उसके अंडर में डर के जिएंगे। तो ऐसा ना हो, इसीलिए इन सबको क्या करो, फीका कर दो, सीजर का स्वागत फीका कर दो, आम जनता को रहने ही मत दो सड़कों पर। जब सीजर देखेगा ही नहीं कि मेरा बहुत स्वागत हो रहा है, तो अपने आप उसको अपनी जीत बहुत प्यारी नहीं लगेगी, उसकी विक्ट्री से उसे बहुत घमंड नहीं आएगा, एम्बिशियस सीजर नहीं हो पाएगा। यही सोच के ये फ्लेवियस और मारुलस क्या कर रहे हैं, उसके स्वागत को खराब कर रहे हैं। This brings to the end of the scene 1। और सीन 1 अगर समझ में आ गया है मेरे राइजिंग स्टार्स, तो मुझे प्यार भरा कमेंट दीजिएगा, बताइएगा कि Julius Caesar का ये पहला सीन कैसा लग रहा है। और मैं ढेर सारे प्रिपरेशंस के साथ आपके सारे सब्जेक्ट्स को यहीं इसी चैनल पे कवर कर रहा हूं, बट आपका चाहिए मुझे बहुत सारा प्यार, लाइक, सपोर्ट, और अपने सारे क्लासमेट्स को शेयर कर दीजिए, तभी मैं आपके लिए और कंटेंट बनाऊंगा। इसी विश्वास के साथ कि आप मेरे राइजिंग स्टार मेरे साथ हैं और मैं आपके लिए ढेर सारा कंटेंट बनाऊंगा। बस मुझे चाहिए आपका सपोर्ट, तो please share and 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 write all comments कि आप क्या चाहते हैं, इसके बाद हम क्या बनाएं। मिलते हैं अगले लेसन वीडियोस के साथ, और भूलिएगा मत, आपके किसी भी टॉपिक को आपको पढ़ना होगा, आप लिखिए उस चैप्टर का नाम और आगे जोड़ दीजिए बाय sir tarun rupani. हाँ, हाँ, गूगल कर लीजिए, यूट्यूब पे सर्च कर लीजिए, आपको मिल जाएगा आपके सारे मेजर सब्जेक्ट्स का कंटेंट यहीं पर। So take care, bye, love you.